आज जब मैं शॉपिंग कॉम्प्लेक्स दूध लेने के लिए गई थी तो मेरा ऐसा कुछ प्लान नहीं था कि सब्ज़ी भी लेना है। बस मैं ऐसे ही सब्ज़ी वाले दुकान पे चली गई तो वहाँ मुझे काफ़ी फ्रेश पालक दिखा। तो उसी समय मैंने सोच लिया कि आज हम पालक का ढोकला बनाएँगे। वैसे ढोकला हमें किसी भी चीज़ का बना हुआ हो, लाइक बेसन का हो, सूजी का हो, हर तरीके का ढोकला मुझे बहुत पसंद है। आज जो ढोकला बनाने वाले वो चावल और पालक को मिलाकर बनाने वाले, काफ़ी स्पॉन्जी बनेगा और इसके साथ खाने के लिए एक चटपटी सी चटनी बनाएँगे, जो प्याज और लहसुन की चटनी बनेगी। काफ़ी टेस्टी चटनी है। वैसे आप ये चटनी को किसी भी चपाती, दाल चावल के साथ आप खा सकते हैं, पर जब भी मैं ढोकला बनाती हूँ तो ये चटनी ज़रूर बनाती हूँ। ये मस्त कॉम्बिनेशन होता है ढोकले के साथ चटनी का। तो वीडियो को शुरू करने से पहले एक मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मैं ऐसे ही इजी एंड quick recipe लेकर आती रहती हूँ। तो चलिए इसे फटाफट देख लेते हैं। यहाँ पे पहले हम चावल को सोक करके रखेंगे। तो चावल को सोक करने के लिए मैंने यहाँ पर डेढ़ कप चावल लिया है। ये हमारा डेली यूज़ का चावल है, आप कोई सा भी चावल यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी हम क्या करेंगे, तीन से चार पानी से अच्छी तरह से इसे हमें चावल को धोना है। जो भी चावल में गंदगी होगा वो आसानी से इस तरह से धुल जाएगा। जब तक आपका फ्रेश पानी ना आने लगे तब तक इसे आप धो लें। मैंने यहाँ पे चार से पाँच पानी से अच्छी तरह से धो लिया है। अब इसे ढककर हम एक से डेढ़ घंटे के लिए छोड़ देंगे, जिससे क्या होगा, चावल अच्छी तरह से फूल जाएगा। अभी आगे का तैयारी कर लेते हैं। अभी ये एक पालक का बन लिया, ये मेरा पालक का बन काफी बड़ा है। तो अभी हम क्या करेंगे, आधे पालक का इस्तेमाल करेंगे, आधे पालक का हम किसी और रेसिपी में इस्तेमाल करेंगे। तो अभी हम क्या करेंगे, पालक के हमें सिर्फ पत्ते का इस्तेमाल करना है, डंठल को हटा दें। डंठल क्या है कि इस रेसिपी में अच्छी नहीं लगेगी। अगर आपका डंठल थोड़ा सा सॉफ्ट हो तो थोड़ा बहुत आप यहाँ पे ले सकते हैं, पर मैंने ज़्यादा नहीं लिया। अभी हम सिर्फ पत्ते का इस्तेमाल करेंगे। तो इस तरह से मैंने सारे अच्छी तरह से पत्ते को साफ कर लिया है। अभी हम क्या करेंगे, किसी बड़े बर्तन में पानी डालकर पत्ते को डालेंगे और अच्छी तरह से इसे हम धोएँगे, जिससे क्या होगा, थोड़ा बहुत जो मिट्टी वगैरह होगा वो अच्छी तरह से धुल जाएगा। तो पालक को धोना बहुत जरूरी है, अच्छी तरह से इसे हम धो लेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसे थोड़ा सा हमें बॉईल करना है। तो बॉईल करने के लिए मैंने पहले पानी चढ़ा दिया था। अभी ये अच्छी तरह से पानी हमारा उबाल आ चुका था। अभी हम इसमें सारे पत्ते को डाल देंगे और ढककर हमें तीन से चार मिनट तक इसे बस हमें कुक करना है। बहुत जल्दी ये हमारा पालक सॉफ्ट हो जाता है। तो आप देख सकते हैं इस तरह से जब सॉफ्ट हो जाए तो अभी हम क्या करेंगे, तुरंत का तुरंत इसे हम ठंडे पानी में डालेंगे, जिससे क्या होगा, पालक का कलर जो मेंटेन रखेगा। जब भी आप इस तरह से करें तो तुरंत का तुरंत आप इसे ठंडे पानी में डाल दें और उसके बाद किसी छन्नी के ऊपर इस तरह से आप छान लें। जब आपका पालक लगे कि पूरी तरह से ठंडा हो गया तो अभी हम क्या करेंगे, एक ब्लेंडिंग जार लेंगे और उसमें हम इसे पालक को डाल देंगे। साथ ही डालेंगे एक हरी मिर्च। ये मेरी मिर्च जो है वो तीखी वाली नहीं है। आप यहाँ पर टेस्ट अपने हिसाब से डाल सकते हैं, मिर्च को कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधे इंच मैंने अदरक का टुकड़ा लिया है। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से हमें एक पेस्ट तैयार करना है। तो आप देख सकते हैं हमारा पालक का पेस्ट कितना अच्छा बनकर तैयार हुआ, एकदम मस्त कलर, ग्रीन कलर प्रॉपर बनकर तैयार हुआ है। तो इस तरह से आप अगर ठंडे पानी में तुरंत का तुरंत इस तरह से डालेंगे तो आपका बहुत अच्छे से कलर मेंटेन रखेगा। तो अभी हमारा क्या है, एक घंटा हो गया था तो अभी हम चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं हमारा चावल अच्छी तरह से फूल गया। ये मेरा हाफ़ बॉयल राइस था, इसलिए आसानी से फूल गया। अगर आप बॉयल राइस ले रहे हैं तो थोड़ा सा उसमें ज़्यादा टाइम लगता है। तो अगर आपके पास टाइम ना हो तो आप गर्म पानी में भी चावल को सोख करके रख सकते हैं। अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक कप से थोड़ा सा कम दही का इस्तेमाल करेंगे। मतलब जितना आपका चावल है उससे आधा हम दही का इस्तेमाल करेंगे। तो अभी क्या करेंगे, इस सारी चीज़ों को अच्छी तरह से इसे हमें ब्लेंड करना और एक पेस्ट तैयार करना है। ध्यान रखें, चावल को थोड़ा सा पेस्ट होने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है क्योंकि चावल थोड़ा दरदरा रह जाता है। तो इस तरह से अच्छी तरह से इसे पेस्ट बना लें। आप देख सकते हैं इस तरह की हमें कंसिस्टेंसी चाहिए। अभी क्या है, इसे थोड़ा सा जालीदार बनाने के लिए हम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे वन फोर्थ के लगभग सूजी। वन फोर्थ कप ही डालें, ज़्यादा ना डालें। साथ ही डालेंगे यहाँ पे पालक का पेस्ट। यहाँ पे पालक का पेस्ट थोड़ा थोड़ा करके हम डाल रहे हैं, इसे मिलाते जाएँगे। जो मेरा बचा हुआ है वो भी हम सारे पालक को डाल देंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अभी हम क्या करेंगे, इसमें तेल का इस्तेमाल करेंगे, जिससे क्या होगा, हमारा ढोकला काफ़ी सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनकर तैयार होगा। अगर आप तेल नहीं डालेंगे तो आपका थोड़ा ढोकला जो है सूखा सूखा सा लगेगा। तो अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे तेल वन फोर्थ के लगभग इस्तेमाल करेंगे। टेस्ट के अनुसार नमक डालेंगे। एक चम्मच मैंने नमक का इस्तेमाल किया है। तेल मतलब जैसे आपके पास अगर मेजरिंग कप ना हो तो आप किसी भी कटोरी का इस्तेमाल किए होंगे तो उसी कटोरी से हम वन चौथाई लेंगे, एक चौथाई डालेंगे। बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालेंगे या टेबल स्पून है तो आप तीन से चार चम्मच डालें और इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे, जिससे क्या होगा हमारा सूजी अच्छी तरह से फूल जाएगा। जब तक हमारा वो रेस्ट हो रहा है तब तक एक फटाफट चटनी तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया। इसे बस हम रफली चॉप कर लेंगे। अभी क्या करेंगे, एक पैन को गर्म करेंगे और एक चम्मच सरसों तेल डालेंगे। साथ ही डालेंगे प्याज और खूब सारा लहसुन। तीन मैंने मिर्च ली है, ये हरी वाली है जो लाल हो चुकी है। अभी थोड़ा सा ये गोल्डन कलर का ब्राउन थोड़ा सुनहरा हो जाए तो अभी हम क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे और यहाँ पे हम डालेंगे एक चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर और एक चम्मच नमक। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और ये मिश्रण को ठंडा होने देंगे। जब आपका ये पूरी तरह से ठंडा हो जाए तो अभी हम क्या करेंगे, इसे हम ब्लेंड करेंगे। तो ब्लेंड करने के लिए यहाँ पे हम ब्लेंडिंग जार का इस्तेमाल करेंगे और यहाँ पे सारी चीज़ों को जार में डाल देंगे। साथ ही डालेंगे जो पैन में जो भी मसाला लगा हुआ है उसके लिए हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और अच्छी तरह से मिक्स करते हुए उसी में डाल देंगे और इसे एक हमें फाइन पेस्ट तैयार करना है। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया और ये चटनी भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो ये चटनी को थोड़ा चटपटा बनाने के लिए यहाँ पे हम आधे नींबू का रस का इस्तेमाल करेंगे और अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे। तो ये हमारा इंस्टेंट चटनी बनकर तैयार हो गया है और खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है। तो इस तरह से बनाएँगे और ये टेस्ट को थोड़ा सा और इन्हेंस करने के लिए हम यहाँ पे एक तड़का डालेंगे। आधे चम्मच सरसों तेल, जिसमें हम डालेंगे थोड़ी सा सरसों, राई और थोड़ी सा डालेंगे उड़द का दाल। तो दोनों अच्छी तरह से चटक जाए तो अभी क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे। उसके बाद सारी चीज़ों को डालेंगे, नहीं तो आपका और सारी चीज़ें जो है वो जल जाएगी। तो अभी एक पिंच हींग का इस्तेमाल किया और एक सूखी मिर्च और यहाँ पे चार से पाँच करी पत्ता। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से चटकने देंगे, क्योंकि जो भी हमारा सॉस पैन का जो हीट रहता है उसी से हमारा ये करी पत्ता और सूखी मिर्च अच्छी तरह से वो पक जाता है। तो अभी क्या करेंगे, तड़के को उसी चटनी के ऊपर डाल देंगे और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ये चटनी हमारी झटपट से बनकर तैयार हो गई है। अभी हम यहाँ पे बैटर चेक कर लेते हैं। हमारा यहाँ पे पंद्रह मिनट के लगभग हो गया था। आप देख सकते हैं थोड़ा बैटर हमारा थोड़ा गाढ़ा हो गया है। पहले के कंपैरिजन में अभी थोड़ा सा आपको थिक दिख रहा होगा। तो हमें इसी तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए, इससे ज़्यादा हमें पतला नहीं रखना है। और अच्छी तरह से ये हमारा फूल भी गया था। तो अभी हम क्या करेंगे, थोड़ा सा बैटर हम अलग रखेंगे, इसका हम अलग तरीके से बनाकर बताने वाली हूँ। तो अभी हम क्या करेंगे, अगला प्रोसेस करने के पहले अभी हम क्या करेंगे, किसी भी तरह का इस तरह का बर्तन ले लें और उसे यहाँ ग्रीस कर लें। आपके पास केक टिन हो तो आप केक टिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हमारा मसालदानी था, उसी का इस्तेमाल किया। अगर आपके पास ये भी ना हो तो आप किसी भी कटोरे का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसे अच्छी तरह से ग्रीस कर ले। उसके बाद क्या करेंगे, अभी हम एक इनो का पाउच लेंगे और इसे आधा से थोड़ा सा ज़्यादा हम इसमें इनो डाल देंगे, थोड़ी सा बचा कर रखेंगे, वो अगले बैटर के लिए काम आएगा। तो अभी क्या करेंगे, जब आप इनो डाल देते हैं तो इसे कंटिन्यू चलाते रहना और एक ही डायरेक्शन में चलाना और फटाफट से करना है, क्योंकि इनो डालने के बाद इसे बहुत जल्दी जल्दी करना होता है। आप इसे रेस्ट नहीं दे सकते, नहीं तो इसका फर्मेंटेशन जो भी होगा वो वापस से नॉर्मल हो जाएगा। तो इस तरह से अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद आप जो ग्रीस किया हुआ बर्तन है उसी में ट्रांसफ़र कर दें और इसे थोड़ा टैप कर दें। जब तक उधर हमारा ग्रीस हो रहा था तभी मैंने इधर पानी को गर्म करने के लिए एक कढ़ाई में रख दिया था। अभी क्या करेंगे, इसमें एक स्टैंड डालेंगे और ये बर्तन को डाल देंगे और इसे ढककर हमें पंद्रह मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे इसे हमें पकाना है। मीडियम फ्लेम पे ही रखना है, हाई फ्लेम ना करें। तो आप देख सकते हैं पंद्रह मिनट में हमारा अच्छी तरह से ये फूल कर कितना मतलब बड़ा हो गया है और काफ़ी स्पॉन्जी बनकर तैयार हो गया है। मैं आपको चेक करके भी दिखा रही, तो आप देख सकते हैं कितना अच्छी तरह से ये कुक हो गया है। अभी हम क्या करेंगे, इसे अभी तुरंत हमें बाहर नहीं करना है क्योंकि अभी ये बहुत गर्म है, इसे हम थोड़ा ठंडा होने देंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक जो बचा हुआ बैटर है, उसका हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे क्या करेंगे, बैटर ले लेंगे और जो हमारा इनो बचा हुआ था उसे भी लेंगे और इसी में मिक्स करेंगे। जैसे मैंने पहले किया था, उसी तरह से अभी इसे इनो को डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अगर आपके पास वो ना हो मसालदानी का कोई बर्तन तो आप ये भी देख सकते हैं, एक और जुगाड़ है हमारे पास। <laughs> इस तरह से कोई भी आप कटोरी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे मैंने ग्रीस कर लिया था और उसी में हम थोड़ा थोड़ा सा बैटर डाल देंगे। इस तरह से भी आप आसानी से बना सकते हैं। थोड़ा सा देखने से भी अच्छा लगता है। और क्या है ना कि बच्चे लोग बहुत आसानी से और थोड़ा अलग देख करके ना खाना बहुत पसंद करते हैं। तो अभी हम क्या करेंगे, एक प्लेट रखेंगे, प्लेट के ऊपर इस तरह से रखेंगे और इसे ढककर सेम वैसे ही हमें पंद्रह मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे इसे कुक करना है। तो मेरे क्या, मेरे यहाँ क्या है कि मैं मतलब तारीफ़ नहीं कर रही, मेरे यहाँ ये है कि बच्चे लोग ना बड़ा आसानी से खा लेते हैं। बस तीखा ना हो और कोई भी रेसिपी बना दो, आसानी से खा लेते हैं। तो इस तरह से हमारा ये ठंडा भी हो गया था। अभी उल्टा करके भी दिखा दी। अभी क्या करेंगे, वापस से हम इस तरह से कर लेंगे। आप देख सकते हैं हमारा जो बर्तन है उसमें बिल्कुल भी नहीं चिपका है। तो ग्रीस कर प्रॉपर तरीके से करेंगे तो बहुत आसानी से ये बन जाता है। जो अभी मैंने तड़का दिया था चटनी के लिए, सेम वही तड़का, थोड़ा सा क्वांटिटी यहाँ पे बढ़ा दिया है। अभी क्या करेंगे, ये तड़के को चारों तरफ़ से इस तरह से हम फैला देंगे। इससे टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अगर आप चाहे तो अगर ऑयल फ्री बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे आप तड़के को स्किप भी कर सकते हैं। पर अगर तड़का लगाएँगे तो टेस्ट थोड़ा और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इस तरह से तड़का लगा भी सकते हैं, नहीं भी लगा सकते हैं, ये ऑप्शनल है। तो मैं आपको चेक करके भी दिखा रही, देख सकते हैं कितना अच्छे से परफेक्ट जाली बनकर तैयार हुआ है और बिल्कुल स्पॉन्जी बना है। तो इस तरह से मेरे अनुसार से बनाकर ज़रूर देखिएगा, क्योंकि कई बार क्या होता है, हम ढोकला तो बहुत तरीके का खाते हैं, पालक का ढोकला बहुत ही कम मतलब रेयर ही लोग बनाते हैं। तो इस तरह से मेरे अनुसार से एक बार ढोकला बनाकर ज़रूर देखिएगा। आई होप आपको आज की ढोकला की रेसिपी अच्छी लगी हो। मुझे तो मुँह में पानी आ रहा है, पर अभी जो हमारा दूसरा कटोरी में जो डाला हुआ वो भी मैं आपको दिखा दूँ पहले। तो ये तो हमारा फाइनली बनकर तैयार हो गया। आप देख सकते हैं, इस तरह से आप सर्व कर सकते हैं। अभी फटाफट से वो भी देख लेते हैं, ये भी हमारा बन गया। वाओ, आप देख सकते हैं कितना स्पॉन्जी बना है, क्योंकि जब मैंने इसमें डाला था तो एकदम आधा था, अभी सीधे डबल हो गया है। तो अभी इसे भी हम ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद इसे हम निकाल कर दिखा रहे हैं आपको। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा मतलब मिनी केक टाइप का लग रहा है। मेरी बेटी तो बोल रही थी ये मिनी केक बनाई हो। तो इस तरह से मैं इसे काट कर भी आपको दिखा रही। तो देख सकते हैं कितना अच्छी तरह से इसमें भी जाली बनकर तैयार हो गया। और आप देख सकते हैं इस तरह से दबाने के बाद भी वापस से अपना ही शेप ले ले रहा है। तो इस तरह से आप एक बार बनाकर ज़रूर देखिएगा। जो भी था उतना ही लेना, जितना क्वांटिटी लेना है उतना ही लेना है, दही को उतना ही ले, जितना आप चावल लिए उतना ही उसके आधा लेना है दही को।
तो इस तरह से आप बनाएँगे तो बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाता है। सेम वही तड़का इसके ऊपर भी डाल देंगे और इस तरह से आप खाइए और इसे आप ब्रेकफास्ट, इवनिंग किसी भी टाइम आप खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है, मैं बार बार बता रही तो ठीक है, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप मेरी वीडियो को लाइक करें और अगर नहीं पसंद हो तो डिसलाइक कर दो, कोई बात नहीं। तो चलिए ठीक है, मिलती हूँ एक नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.